हेलो सुदेंट्स होना पर करन जा रहे हैं continuity धा 14 लेक्चर इदेच अपां कुछ प्रोपर्टीस दी गल करांगे continuous functions देना रेकर डेड़ी है ता इतना शुरू कर देए अपां F ते G है जड़े दो continuous functions देते है आप दी common domain ते जिन्हों के अपां D के है यह अपां लेक्चर चे समझेवे पुरान है जिकि F function दी डोमेन भी हुन दी है जी दी आप दी डोमेन हुन दी है इनना दोना दी सांजी डोमेन उन्हों अपां नाम देता डी ला capital D ला ता अपांनों शुरूच कीक है कि F ते G दोने functions जड़े यह एक common domain ते की यह continuous है तैनक ने F वी continuous है common domain ते जी भी continuous है जे यह दोने continuous है ता ए छे results जेड़े की automatically यह दे नाल जुड़ जानदे है वो अपां पढद देयां ता F plus G function भी continuous ही होएगा उन्हादी common domain ते f minus g function भी continuous होएगा होना दी common domain दे f into g function भी continuous होएगा होना दी common domain दे alpha into f इदा ते आ रखना है because एदे चकल्ला f function है एदे चाप अपर नहीं कहना कि continuous होएगा होना दी common domain दे एदे चाप अपर गल करनी है कि alpha f है जड़ा continuous होएगा कि दे ते domain of f थे because यह दे चकला f function involved है तो alpha यह थे कि यह scalar है उद्धू बाद काल करिए quotient function दी f by g है जड़ा यहनू भी सिद्धा नहीं लेख सकते कि यह continuous होएगा उन्हाद यह common domain थे क्योंकि आपनू बचना पाएगा उन्हा values तो जित्थे की साथा denominator 0 होंदा है तो इत्थे ते आनल देखो कि है f by g continuous होएगा common domain चों ओह values छट दो केड़िया values तो लिखे x such that x x such that g of x is equal to 0 मतब common domain दे विच्चों ओह values छट दो जित्थे साथा denominator 0 बनदा है ता ओह सारे ते आ जड़ा सारे एदे ते साथा function f by g की होजेगा continuous एवाला जड़ा हैगा reciprocal function ता इत्थे भी कला f है तत्थे आनकना पर common domain जबिलकुल नहीं जाना इत्थे गल करांगे कि function 1 by f है जड़ा continuous होएगा common domain ता लिखनी की है domain of f पर domain of f चो भी ते आनकना है होन f साथा थले आ गया ता f दी domain दे विच्चो o values चड़ दो minus मतलब values चड़ दो केडिया values जित्थे साथा function 0 बन दा पर है ता ए होगी ए वाली जड़ी है ए डोमेन होगी 1 by f दी ता ए छे दे छे functions दे जड़े ए भी continuous होनगे ठेक है इना rules दे मताबिक कदों जदो आपनो f दे जी continuous देते है उनना दी common domain दे उसतो बाद कुछ आपनो important results पढ़ दे है जड़े कि आपनो याद रखने है इसे करके दे लिखा देखो टाइटल important results to remember कुछ functions है जड़े by nature हो continuous है गया है उननना दी एक chart है जड़े आप आप दे mind चे फिट करके रखना है जड़े कि अपनो questions दे विच अपनी help करूगा जिमे की पहला point constant function is everywhere continuous everywhere continuous के ड़े हुंदे जड़े की सारे real numbers दे ही continuous है ता constant function जिमे मैं एते example लिखी है f of x is equal to 5 5 की है continuous ता एक ही है जड़े function बन गया यह हर एक real number वास से continuous है ता इसे करके आप आप याद रखना है कि constant function हर जगा ते continuous ही हुंदे next the identity function identity function हुंदे f of x is equal to x जिन्हों की अपना है थे y भी लेख सर दे है ता y is equal to x भी कहा सकने है यह भी function है जड़ा everywhere continuous हुंदे है सारे real number से ही continuous रहना है ओद दो बाद modulus function जिदा की एक नाम हो रहा है absolute value function यह आपानों लिख दे हुने है f of x is equal to modulus of x यह भी everywhere continuous दी category जाना है then चोथे नंबर दे polynomial function यह भी everywhere continuous function हुंदे पंजबा नंबर exponential function एथे ते आ नहीं है f of x is equal to a raise to the power x a की होना चाहिए दा positive यह function की है यह भी everywhere continuous है a positive दा मतलब है कि 0 तो वड़ियां value सी base होनी है चाहिए दी बहावत एक function है जड़ा जिन्नों के अपा crollary बोल देना है main result यह जड़ा है a है जड़ी में लिखिया है कि a दी crollary मतलब यह जड़ा है इससे तो बने एक result है इससे करके नों crollary दा नाम देता ज़ना है f of x is equal to e raise to the power x is everywhere continuous यह क्यों everywhere continuous होया यह दिनल क्यों मिलता है because e है जड़ा वो अपनों पता ही है कि e दी value 2 तो बड़ी होन दी है 3 तो छोटी होन दी है तो मतलब एक condition पूरी हो रही है कि base है जड़ा वो होना चाहिदा सी positive तो e की है 2 ते 3 दे वेच जड़ा मतलब positive है यह दा मतलब e दी power x v है जड़ा यह everywhere continuous दी category चानदा है 6th number sin function जड़ा पर trigonometrics कर दें आप है दा graph देखिया plus 1 sin दा f of x is equal to sin x हो गया function वो भी की होंदा है everywhere continuous कोंकि graph किते भी यह दा break नहीं होंदा 7th number है the cosine function जिन्हों कि अप है इन short course बोल देने है f of x is equal to cos x यह भी की होंदा है everywhere continuous कोंकि यह दा graph भी आप प्लस 1 जगीत है किते भी है break नहीं होंदा यह अपना फिलाल यह वाले साथ दे साथ जड़े results है यह याद रखने है कि दू बहुत कुछ हो results लिखांगे ठीक है thank you for watching